आज हम आपको बनाने सिखा रहे हैं कोक्टेल जूस इसके में हमने कौन कونसे चीज़ों की जूरूरत है और कोक्टेल जूस हम दो या दो से ज्यादे प्छलों को मिक्स करके जूस बनाते हैं तो इह बहुत है बहुत ही इसाण था का होता है और ये बहुत ज्यादा अनर्जेटिंग भी धार चले शुरू करते हैं हम आपनी रिश्पी तếu है चीमा का मैं कि अवरी और अनाल। अगर आपने हमारे Twitter चैनल को सब्सक्राइब करिए हैं। और सब्सक्राइब को प्रेस करें। यस से आने वाली खाल। हमारी मिले को श questions आपने वाली नॉटिफीकेशन आपको सबसे पहले मいलें शुरू करते हम अपन रैस्पी तो यहां पर मैने ये मिशीन दिया है ये आटοमेटिक भी है और आप मैनgere भी यूज कर सकते हैं और इस तरह माल्टे मुसमी का जूस निकाल सकते हैं ठीक है यह मुसम्मी का निकाला अब हम माल्टे का जूस निकालेंगे इसी तरह हम मुसम्मी और माल्टे जितने भी हमारे जूस निकालेंगे इनसे ये देखे हमारा जूस त्यार हो चुका है अब यहां पर हमने जूसर लिया है और जो हमारा सेब है उसका भी जूस निकाल लेते है यह बहुत ही मज़दार बहुत ही जाइके वाला और बहुत ज़्यदा नर्जेटिक जूस त्यार होगा ठीक है इसको इस मुसम में बहुत अच्छा है अब यहां पर हमने जो अनार थे वो लिये है स्पून की मदद से मैं इसमें डालके जूसर में और इसका भी जूस निकाल लेंगे अच्छी तरह से यह बहुत अच्छी तरह से इसमें से जूस निकाल जाएगा ये देखे हमारा ये है सेब और अनार का जूस और ये जो हमने माल्टे और मुसमी का जूस दिया था अब हम अपना कोक्टेल तियार कर लेते हैं तो यहां पर मैं सबसे पहले सेब और अनार का जूस है वो आड करूंगी आप वैसे भी अकठा भी मिक्स कर सकते हैं और इस तरह भी तियार कर सकते हैं ठीक है अब हम इसके अंदर डालेंगे माल्टे और मुसमी का जूस बहुत ही कलरफुल और यह देखे बहुत ही डिफरेंट सी शेयर डारी है इसमें लीजिए हमारा कॉक्टेल जूस त्यार हो चुका है बहुत ही मज़धार सा बहुत ही जाइकरफूल है और बहुत जाएदर नेरजिटिक है इस मौसम में भी बहुत ही लोग पसंद करेंगे इंजॉय करेंगे उमीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई लाइक करें शेयर कर और बल आइकोन को प्राइस करना भी मत भूलिएगा इस से आने वाले हमारी हर नियो वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा तब तक दें अजाज़त अलाहाफ़ाएद अ का बचलाहागएद प्राइस प्राइस करकी कर एंभ दोफ 17 लाइस से पहले हैं मारी हमारी हमारी हुप फस्सक्र मनिले हमारी हमार Хणक्ष्विकेशन साहच्चिज।